सत्याधारं प्रकृतिरोचरम आत्मनिष्ठं शरणयं भोगातीता समदं युतं शिष्यसंघे सुसेव्यं ज्ञानागारं मधुरवासं मोक्षमार्गं दिशान्तं वन्देऽहं सुरवर्तं योगिराजं कबीरं परम अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै सद्गुरुवे नमः। ध्यानमूलं गुरुर्मूर्ति, पूजामूलं गुरुर्पदं, मंत्रमूलं गुरुर्वाक्यं, मोक्षमूलं गुरुकृपा। मानव समाज के प्रबल प्रेरणा स्रोत वंदनीय संत समाज सत्संग सरिता में निमज्जन कर रहे आत्मीय बंधुओं, ममतामयी माताओं एवं बहनों, भारत की पावन धरा, इस भारत की पावन धरा में अनेक संत, अनेकों संत, ऋषि और मुनि हुए हैं। सभी महापुरुषों ने, सभी ऋषियों, मुनियों, त्यागियों, तपस्वियों ने पूरे अपने जीवन में, पूरी अपनी जिंदगी में त्याग और तपस्या किए। ये जितने भी महापुरुष हुए हैं इस भारत की धरा में, चाहे वो संत गुरुजन हो या हमारे इस माँ भारती की आज़ादी के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले उन महापुरुष हो, ये जितने भी महापुरुष हैं ये हमारे आदर्श हैं। इन महापुरुषों के त्याग और बलिदान व्यर्थ ना जाने पाए। आप लोग मेरी बातों को सुन रहे हैं? आइए थोड़े से आप लोग ध्यान दीजिएगा। धर्म और अध्यात्म की गूढ़ रहस्यों पर मैं चर्चा करने जा रहा हूं। तो जितने भी महापुरुष हुए, संत गुरुजन हो या हमारे भारत के वीर शहीद हो, इनकी त्याग, तपस्या और बलिदान व्यर्थ ना जाने पाए। जिन संतों ने, ऋषियों ने, मनुष्यों ने त्याग और बलिदान करके आज हमारी समाज के बीच में आकर जो ज्ञान उपदेश दिए हैं, दे रहे हैं, उनके आदर्शों को, उनके निर्मल व्यवहारों को हम अपने जीवन में चरितार्थ करें। हमारी भारत की पावन भूमि दो ढाई सौ वर्षों से अंग्रेजों के, फिरंगियों के गुलाम थे। भारत के कुछ नवयुवकों के अंदर उसके मन में क्रांति की आग लगी, क्रांति की लपट उठी और उन महापुरुषों के अंदर में बात आई, क्यों न हम अपने माँ इस भारती को, इस भारत माँ को अंग्रेजों के गुलाम से हम आजाद करें। और आप सबको इस बात का तजुर्बा है कि इस भारत माँ की आजादी के लिए न जाने कितने जवान बच्चे हंसते हंसते फांसी के फंदे पर लटक गए, कितने शहीद हो गए। इसकी आजादी के लिए न जाने कितनी खून की नदियां बही, कितने माँ बहनों के मांग उजड़ गए, कितने माँ के आंचल, कितने माँ की गोद सुने हो गए। तब कहीं जाकर हम और आप सब आजादी को प्राप्त किए हैं। ऐसे भारत की पावन मिट्टी पर, ऐसे भारत की आबो हवा पर हमारे महापुरुषों की सुगंधी फैल रही है। कितने नौजवान लड़के जिनकी दाढ़ी और मूंछ की रेख भी नहीं आई थी, लेकिन भारत की आजादी के लिए उसके अंदर एक जुनून हुआ, ताकि मेरे देश के वसिंदे, मेरे देश के लोग, मेरे आने वाली संतान अपनी जिंदगी को स्वतंत्रता पूर्वक जी सके। क्या कभी आप सोचे हैं या आपके मन में कभी वो विचार आया है कि आज जो संत गुरुजन जंगलों में, बड़ी बड़ी गुफाओं में, कंदराओं में, इतनी ठंडी के हिमालय की गुफाओं में छोड़कर त्याग तपस्या कर रहे हैं, अपने माँ बाप घर परिवार को छोड़कर पूरी जिंदगी अकेले ही जी रहे हैं। जिन महापुरुषों ने भारत के लिए अपनी जीवन को कुर्बानी दिए, मैं आप लोगों से पूछता हूं इस मंच के माध्यम से, इस KABIR मंच के माध्यम से, क्या उन महापुरुषों को जीने का शौक नहीं रहा होगा? क्या अपने बीवी बच्चे माँ बाप को छोड़कर कहीं दूर जाकर रहने में ही उसको आनंद आया होगा, लेकिन नहीं, जिन महापुरुषों ने अपनी प्राणों की आहुति दिए, जिन संतों ने अपने जीवन को त्याग तपस्या में लगाए, उनका एक ही उद्देश्य था कि आने वाली मेरी संतान, मेरे बच्चे अपनी जीवन की कीमत समझे, इस भारत मां की आजादी की कद्र करें। अब दूसरा प्रश्न मेरे आप लोगों से, क्या हम उन महापुरुषों के बलिदानों को, उनके उच्च आदर्शों को, उनके त्याग और तपस्या को हम सम्मान दे पा रहे हैं? आज हम देखते हैं कि इस आधुनिकता के नाम पर, इस आज की इस वैज्ञानिक युग में, इक्कीसवीं सदी में, आज की जनरेशन में हम जितने भी भारतवासी हैं, उन महापुरुषों के आदर्शों को हम मिट्टी पलित करने में कोई भी कोर कसर नहीं छोड़े हैं। आज हम देखते हैं कि हमारी भारतीय संस्कृति को हम कैसे ठुकराते जा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ आधुनिकता और फैशन के लिए। कभी भी अपनी संस्कृति को बचाने का हमने प्रयास नहीं किया। पाश्चात्य सभ्यता आज इतनी हावी हो गई है कि सर सबके सर पर चढ़कर बोल रहा है। अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति, अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपना सम्मान, अपनी इज्जत आज हम अपने हाथों में खुद बेच रहे हैं। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, ये आपका जीवन है, आपकी जिंदगी है। अपने जीवन को, अपनी जिंदगी को आप कैसे जीना चाहते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, क्योंकि आपका जीवन है, कैसे जीना है, कैसे रहना है, इसका जजमेंट आपको ही करना है। संतों और गुरुजनों ने तो आदर्श दिए, रास्ता दिखाए। अब उस रास्ते पर आप चलते हैं कि नहीं चलते हैं, आपकी मर्जी, आपकी इच्छा। ये संतों गुरुजनों की अहेतुकी कृपा, असीम अनुकंपा संतों की हम ऊपर बरस रही है। सिर्फ और सिर्फ हमारी कृपा हमारे ऊपर नहीं हो रही है। इसलिए जीवन में दुख है, पीड़ा है, दर्द है, कसक है। अशांति के दलदल में आज हम धंसते चले जा रहे हैं। इतना मस्त मनुष्य का जीवन मिला, सोचने और सोचने, सोचने और समझने की शक्ति है, सारी इंद्रियां अच्छी है, फिर भी मन बेचैन है, आतंक महसूस कर रहा है, दुख पीड़ा दर्द को हम पा रहे हैं, फिर भी वही काम करते हैं जिससे जीवन में दुख मिले। किसी ने कहा है, सब देखा सब देख लिए, फिर भी आंखें मीची, और दुख के फल जिसमें आते हैं वही लताएं सींची। सचमुच में हमारे जीवन में यही घटनाएं घट रही है। जिस काम को करने के बाद पेट भर हमें दुख मिला, पश्चाताप किए, लेकिन आज बड़ी खुशी के साथ, बड़े मजे के साथ वही काम करने के लिए आज हम पुनः तैयार हैं। कोई आदमी हो, आप लोग ही, ये उदाहरण है, उदाहरण की तरीका ही समझना। आप लोग यहां से उठें, उठकर ऐसे चले और खंभा से आप टकरा जाएं। एक बार टकराए, थोड़ा से पीछे हटे, फिर दूसरे बार आगे बढ़े तो फिर उसी खंभा से आप टकरा गए, फिर तीसरे बार टकरा गए। क्या कहेंगे आपको या हमें? हमारी नादानी, हमारी मूर्खता ही हम जाहिर कर रहे हैं। एक बार टकराए बात समझ में आती है, चलो भूल चूक लेनी देनी, लेकिन पुनः दूसरी बार फिर टकरा गए। यही हस्त्र, यही घटनाएं जिंदगी के साथ घट रही। दुख पर दुख, पीड़ा पर पीड़ा भोग रहे हैं, लेकिन उन दुखदाई कर्मों को, उन कामों से मन बाज नहीं आ रहा, हट ही नहीं पा रहे। संत गुरुजन क्या करेंगे, घर के बूढ़े बुजुर्ग क्या करेंगे? अरे अब हम लोग बच्चे नहीं रह गए। यहां पर जितने लोग बैठे हैं कोई बच्चे या बच्चियां नहीं हैं, व्यस्क हो गए, समझदार हो गए। आपकी उम्र के साथ साथ आपकी समझ बढ़े, आपकी शांति बढ़े, नफरत और घृणा का भाव आपके अंदर से घटे, बैर विरोध की भावनाएं घटे, आपस में घरों में प्रेम की गंगा बहे। ये आपकी जीवन की सबसे बड़ी सफलता है। हम देखते क्या हैं, धन बढ़ गया, दौलत बढ़ गई, मिट्टी के मकान से आप अच्छे भव्य इमारत बना लिए, घरों में पूरे आधुनिक साधनों से लैस हो गए, लेकिन जीवन में दुख और अशांति भी बढ़ते जा रहा है। धन दौलत के साथ साथ अशांति भी बढ़ते जा रहा है, दुख भी पैर पसारते जा रहा है। चाहिए था कि जीवन में शांति आए, जैसे आपकी उम्र बढ़े, आपकी समझ बढ़े, आपका विचार सुंदर हो। जैसे अब एग्जाम्पल के लिए, जैसे हम कक्षा एक में, दो में, तीन में पढ़ रहे हैं, हम बहुत समझदार हैं कक्षा एक, दो, तीन, चार, पांच तक। अब होना चाहिए कि कक्षा छह, सात, आठ में आप बढ़ें तो आपकी समझदारी और बढ़े, आपकी समझ और बढ़े। लेकिन होता क्या है, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, मन में चालाकी, बदमाशी ये भी बढ़ती जाती है। ये भारत देश महापुरुषों का देश है, त्यागियों और बलिदानियों का देश है। भारत देश एक महान देश। भारत देश के सामने पूरी दुनिया झुकती है। झुकने का एक ही वजह है कि ये भारत देश को लोग धर्म गुरु का धर्म गुरु मानते हैं और इस भारत देश को धर्म गुरु का दर्जा देने वाले भगवान बुद्ध थे। भगवान बुद्ध की बदौलत इस भारत देश के सामने दुनिया झुकती है। बोलो भगवान बुद्ध की। आप गर्व महसूस करें कि आप ऐसे धार्मिक देशों में, जहां की कन कन मिट्टी मिट्टी में, यहां की हवाओं में धार्मिकता की सुगंधी आती है। संतों गुरुजनों ने त्याग करके दिखाया। उनके त्याग और बलिदान को आप कायम रखें। दरअसल हम लोगों को अंधकार में जीने की आदत सी हो गई है। ये प्रकाश की बौछार, ये सूर्य की किरणें, ये हमको पसंद नहीं आ रहा, क्योंकि आप अंधकार में जीने की अभ्यासी हो गए हैं। अज्ञानता में, विषयों में, वासनाओं की धारा में बहते बहते हम आ रहे हैं। आज संतजन जब ज्ञान की बातें करते हैं, जहां पर ज्ञान की चर्चा होती है, स्वाभाविक है मन को सुहाता नहीं है, मन को अच्छा नहीं भासता। कारण क्योंकि अंदर मूढ़ता है, मूर्छा है, अज्ञानता की प्रबल धारा बह रही है, इसीलिए नहीं सुहाता। आज एक दिवसीय सत्संग समारोह चल रहा है श्रद्धेय संत श्री शोभा शरण साहब की पावन स्मृति में। इसके बजाय कहीं कह देता कि अर्जुंदा वाला ऑर्केस्ट्रा है, मैं सच कहता हूं भाई साहब, प्यारी बहनों, यहां इतनी मारा मारी होती, जगह नहीं मिलती किसी को, और ये दरी, ये मेट नहीं बिछाना पड़ता। अरे रात भर में धूल गर्दा, जानवरों के टट्टी पे सब सब साफ हो जाते। ये उदाहरण में से सोचे जरा, मन को सत्संग, जहां जीवन निर्माण की बातें हो, जहां जीवन सजाने की बातें हो, जहां जीवन में चार चांद लगाने की बातें हो, वहां आपका मन टकरा टकराता क्यों है? ज्ञान की बातों को मन स्वीकार नहीं करता, अच्छा नहीं भासता, लगता है आज नहीं कल कर लेंगे। आज आप लोग पूछना कितने लोगों को, अरे संत गुरुजन आए थे, हमारी माताएं अपने सहेली लोगों को पूछ लेंगे, भाई लोग अपने दोस्तों को पूछ लेंगे कि आज एक दूसरी सत्संग कार्यक्रम हुआ बाजार चौक पर, कैसे नहीं आए? बहुत लोग कहेंगे अरे क्या बताएं भाई साहब, क्या बताएं बहनी, टाइम ही नहीं था भाई, बहुत बिजी। और किसी माता बहनों के मैके से कहीं शादी के निमंत्रण कार्ड आ गया, तब 5 अप्रैल को मान लो तेल है, अभी से पलट पलट कर पलट पलट कर न जाने दिन में कितने बार देख लेती है। भाई लोग भी कम नहीं है, लोग भी उतावले रहते हैं, ससुराल में शादी है ना, कितने बार हम उसको देखते हैं, झांकते हैं, वो बातें याद आती कि अमुक दिन तेल है, अमुक दिन माइन है, अमुक दिन पार्टी है। वैसे ही सत्संग की बातें भी याद आए। किसी से कुछ पूछे ऐसे कैसे नहीं किए, अरे टाइम ही नहीं था, बहुत बिजी था। आइए कहानी सुनाता हूं आप लोगों को बहुत शॉर्टकट में। एक सेठ जी थे, उनकी कई फैक्ट्रियां थी। सेठ जी दौड़ा करते थे इस फैक्ट्री से उस फैक्ट्री, इस फैक्ट्री से उस फैक्ट्री। शाम को जब घर आया तो उसकी सेठानी कहते, अरे सुनते हो सेठ जी, अरे दर्रा में संतों का आगमन हुआ है, एक दूसरी सत्संग रखा गया है संत श्रद्धेय संत श्री शोभा शरण साहब की स्मृति में, चलो आज सत्संग में चलते हैं, कुछ संतों की ज्ञान ध्यान की बातें सुन लेंगे, कुछ दान धर्म कर लेंगे। सेठ कहता है कि अरे भाग्यवान, मेरे पास इतना समय कहाँ है, मैं बहुत बिजी हूं। दूसरे दिन हुआ क्या कि उसके इकलौता बेटा पप्पू बीमार पड़ गया, उनकी तबीयत खराब हो गई। देखो भाई, किसी के बेटा का पप्पू नाम हो तो बुरा मत मानना। सेठानी कहती पप्पू की तबीयत खराब हो गई, डॉक्टर को दिखा दो। सेठ कहता है कि मेरे पास टाइम नहीं भाई, मैं बहुत बिजी हूं।
यहां तक मुझे मरने तक की फुर्सत नहीं। सेठ क्या कहता है? मुझे मरने तक की फुर्सत नहीं। सेठानी कहते सेठ जी अभी मरना मत जी। सेठानी कहता है सेठ जी अभी मरना मत। सेठ कहता है क्यों? तो सेठानी कहती है मुझे रोने की फुर्सत नहीं। कैसे भागम भाग की दुनिया चल रही, कहां भागोगे? जिंदगी में तो रोते रोते तो दिन बीत रही है। शिकवा शिकायत भरी जिंदगी हम लोग जी रहे हैं। सास को बहू से शिकायत, बहू को सास से शिकायत, बाप को बेटे से शिकायत, एक साधु को दूसरे साधु से शिकायत। शिकायत सब जगह है, थोड़ी सी बात में फर्क होती है, लेकिन हर जगह शिकायत। कब तक जियोगे ऐसे रो रो कर, दुखी होकर, पश्चाताप होकर, लड़कर? जिंदगी जीने की शैली आप लोग बदलें। अब तक जीवन में जो परिणाम आ रहा है, ये आपका जीवन है भाई, आपके जीवन में कैसे परिणाम आ रहा है, अपनी अपनी जिंदगी को हम लोग जानते हैं। आपके जीवन में, आपकी जिंदगी में जो परिणाम आ रहा है अब तक, तो आपके ही किए हुए कर्मों का परिणाम है। यदि अच्छा परिणाम नहीं आ रहा है तो आप अपने जीवन जीने की शैली को बदलें, अपने लाइफ स्टाइल को बदलें, तभी जीवन में सुखद परिणाम आएगा। नहीं तो फिर अब तक जो दुख भरी बातें हैं, जो जीवन में अशांति और पीड़ा को झेलते आए हैं, आगे भी वही का होगा। आदमी जो कुछ करता है वही को पाता है, वही जीवन में मिलता है। इसलिए बेशकीमती जिंदगी आपको मिली है, प्रकृति के ओर से आपको एक वरदान मिला है। इस वरदान को आप वरदान ही रहने देना। कहिए जिंदगी अभिशाप न बनने पाए। ये आपका जीवन, आपकी जिंदगी बहुत ही अनमोल जिंदगी है। इस अनमोल जिंदगी को आप व्यर्थ मत जाने दें। जिंदगी हम जीते चले जाते हैं, आपको सांस लेना थोड़े पड़ रहा है, सांस तो स्वाभाविक चल रही है, जिंदगी भी चल रही है। आपको कोशिश करना है कि मेरे जीवन को कैसे अच्छा बनाना है।
कभी भी ये बातें अपनी जेहन में, अपने हृदय में नहीं उड़ता कि मेरे जीवन में खुशियां और कैसे बढ़े, शांति कैसे बढ़े। जैसे मैं अपने घर और परिवार के सदस्यों से मैं और कैसे से अच्छा से प्रेम कर लूं ताकि मेरे जीवन में समस्या ना रहे। अधिकतम जब तक जिंदगी है और जब तक जीवन है, जीवन में समस्याएं भी रहेगी और जरूरी भी है समस्या का होना। हम लोगों की सोच क्या होती है, मेरे जीवन में दुख ना आए, समस्या ना आए, इसी में आदमी परेशान है, इसी समस्या में फिर समस्या पैदा कर लेते हैं। भाई जीवन है, जीवन में कभी सुख तो कभी दुख, कभी अच्छी परिस्थिति तो कभी बुरी परिस्थिति, कभी अच्छा माहौल होता है तो कभी माहौल बिगड़ जाता है। यही तो जिंदगी की दस्तूर है, जिंदगी की कहानी है। किसकी जीवन में एक सी स्थिति बनी रहती है बताइए? अभी सत्संग चल रहा है, इतने लोग बैठे हैं, क्या जिंदगी भर ऐसे बैठे रहेंगे क्या हम लोग और आप लोग? सत्संग बंद होगा, भोजन के लिए जाओगे, हम लोग भी भोजन करेंगे, अपने अपने घर खिसक जाओगे। तो जीवन बदलते रहता है, कभी सुख तो कभी दुख। जहां पर धूप होती है वहां पर छाया नहीं होती, और जहां छाया होती है वहां धूप नहीं होती। जीवन में समस्या का आना भी जरूरी है, तभी तो अपनी शक्ति और सामर्थ्य का पता चलता है। आप सोचते क्यों कि समस्या ना आए? ये सोचा करें रोज समस्याएं आए, रोज मेरे जीवन में कठिनाई आए, मैं विषम परिस्थितियों में भी उस परिस्थितियों को भी मैं झेल लूंगा। आप समस्याओं से डरिए मत। जब आप हिम्मत करते हैं, साहस दिखाते हैं, तो बड़ी-बड़ी समस्याएं भी तुच्छ नजर आती है। और एक समस्या होती है वास्तविक समस्या। इतने लोग बैठे हैं पंडाल के नीचे और पंडाल के बाहर भी कुछ लोग सुन रहे हैं, कई उम्र दराज के लोग बैठे हैं यहाँ पर। हम लोग सबके जीवन में समस्याएं आई होगी। कभी-कभी लगता है जब समस्या आती है इसका कोई समाधान ही नहीं है, अब क्या होगा, अब क्या होगा, मन बार-बार सोचता है, लेकिन हर बार समस्या आई है और हर बार आपको समाधान भी मिला है।
और नहीं मिलते तो आज यहां पर दिखते भी नहीं। अब कहां होते तो मैं नहीं जानता। हर बार आपके जीवन में समस्याएं आई है और हर बार समाधान मिला है, समाधान का रास्ता दिखा है, क्योंकि जहां समस्या है वहीं पर समाधान है। समस्या जब भी आती है, बहुत गहराई से विचार करेंगे आप लोग, समस्या जब भी आती है तो साथ में समाधान लेकर आती है। ऐसी कोई समस्या नहीं जिसका कोई समाधान ना हो, और जिस समस्या का समाधान ना हो वो समस्या समस्या भी क्या है। तो वास्तविक समस्या, रियल समस्या कभी-कभी आती है। दूसरा हो, दूसरी होती है काल्पनिक समस्या। अब इसको थोड़ा ध्यान से सुनना आप लोग, थोड़ी देर बाद एक कहानी भी सुनाऊंगा। अब ये काल्पनिक समस्याएं ये कैसे आती है? आपकी मन में आप कल्पना करते हैं, वैसा हुआ नहीं है रियल में, लेकिन कल्पना कर रहे हैं। जैसे एक किसान आदमी सोच रहा है धान की फसल तो अभी फिलहाल अच्छी दिख रही है और पता नहीं अंतिम अंतिम में बीमारी लग गई, अब इकतीस सौ रुपया क्विंटल हो गया है और कहीं अच्छा धान नहीं हुआ, फसल अच्छी नहीं हुई तो क्या होगा। ध्यान से सुनिए, मैं समस्या बता रहा हूं, काल्पनिक समस्या कैसे हमारे मन में उड़ता है। फिर सोच रहे हो अरे अच्छा खासा मेरी दुकान चल रही है, अच्छा बिजनेस चल रहा है, किसी दिन दुकान बंद हो गई तो क्या होगा। कल्पना की उड़ान में आप कैसे उड़ रहे हैं। कहीं घर में चोर आ गया, डकैत आ गया तो क्या होगा। पूरी जिंदगी बीत जाती है, कभी आपके घर में चोरी नहीं होती, लेकिन सोचते सोचते पूरी जिंदगी बीत जाती है। बच्चे स्कूल गए हैं, कहीं एक्सीडेंट हो गया तो क्या होगा। मैं जितनी घटनाएं बता रहा हूं घटी नहीं है, लेकिन उस समस्याओं के बोझ के तले आप दबे हुए हैं। कई प्रकार की मन में कल्पनाएं उड़ती है और उस कल्पनाओं के उड़ान में हम उड़ते हैं और दुखी रहते हैं। कितने लोगों को देखो एकदम मायूस रहेगा, उसको ऐसे हिलाओ, क्या हुआ जी, अरे कुछ बातों में मैं खो गया था।
काल्पनिक समस्याओं में। अधिकतम आदमी आज दुखी है तो कल्पनिक, काल्पनिक समस्याओं के कारण दुखी है। जो घटनाएं नहीं घटी है, जो समस्या नहीं आई है, जो वो क्षण नहीं आया है, उन क्षणों को आप सोच सोच कर दुखी हैं। अब घर में बेटी है, हाथ पीला करना है, अरे भाई होगी, सबकी बेटियों की शादी हुई है, आपके घरों में आपकी बेटी की भी शादी होगी, बारातियों का अच्छा स्वागत भी होगा। अरे कुछ नहीं तो दाल भात आम नींबू की चटनी तो खिलाओगे। ऐसे ही एक पति पत्नी थे, बैठे थे, ध्यान से सुनना। उसकी पत्नी कहती अपने पति से, जी सुनते हो, ऐसा करेंगे कि लड़का को डॉक्टर बना देंगे। उसका पति कहता, अरे नहीं पगली, डॉक्टर नहीं बनाएंगे, उसको हम वकील बनाएंगे। उसकी पत्नी कहती, तुम समझते भी नहीं हो जी, आए दिन मेरी तबीयत खराब रहती है, high blood pressure, high sugar, माड़ी कोहनी में दर्द। डॉक्टर के पास जाओगे हजार रुपये फीस के बिना तो बलजीत जी पूछते भी नहीं। अच्छे type top five top ten number के डॉक्टरों के पास आप जाएंगे, पांच हजार दस हजार रुपये तो उनकी फीस होती है। डॉक्टर को फीस देना पड़ता है, दवाई की पैसा, कितनी समस्या बनी रहती है। अच्छा होता कि लड़का डॉक्टर बन जाता। उसकी पति, उसका पति कहता है कि देख रहे हो आए दिन खेती बाड़ी की पेशी, मकान दुकान की पेशी, रेघा वाले लोग हमको धान न देकर दूसरे को दे दिए हैं, अब दे रहे हैं दे ही नहीं रहे। न, न जाने कैसी कैसी समस्याएं जीवन में आती है। अरे लड़का वकील हो जाता, टाँ टाँ फाए फाए मस्त जजमेंट देता, भाई इज्जत भरी फीस देना ही नहीं पड़ता। अब पति पत्नी के बीच ऐसे करते करते तकरार हो गई, बात बढ़ गई। इसी बीच उसके घर में एक तीसरा व्यक्ति आया। वो पूछता, अरे भाई साहब, भाभी जी, तो आप लोग लड़ क्यों रहे हैं? अरे राम राम के बेरा सुबह सुबह। तो उसकी भाभी बता दी, अरे देवर बाबू सुनते हो, तुम्हारे भैया एकदम जिद्दी स्वभाव का आदमी है, हमारे उसके बीच शादी हुए 25 साल हो गए, लेकिन कभी भी मेरी एक बात इसके पास नहीं चली। साले शायद हमारी बहनों की चली होगी उनके पति के पास चली है, तब तक तो यहाँ हो आप लोग। हाँ, <laughs> अब तो मातृवंदन आ गया है।
तो उसके देवर कहता है कि ऐसा है भाई, आप डॉक्टर बनाना चाहते हैं, ये वकील बनाना चाहते हैं, तो ऐसा करो ना भाई, लड़के को ही बुला लो और लड़के से ही पूछ लो कि लड़का वकील बनना चाहता है कि डॉक्टर। इतना सुनते ही दोनों पति पत्नी कहते हैं कि अरे भाई साहब, लड़का तो अभी पैदा ही नहीं हुआ है। समझ रहे हैं, समस्याएं आई ही नहीं हैं, आप माथा झुकाए हैं, चिंता में आप जल रहे हैं। कभी भी ऐसा मत करिए। छोटी सी नन्ही सी प्यारी सी जिंदगी है, जिंदगी को खुशनुमा बनाइए। जीवन के प्रत्येक परिस्थितियों में प्रसन्न रहना सीखें और ये प्रसन्नता आपका अधिकार है। मायूस मत होइए। कभी-कभी पति पत्नी के बीच झगड़ा हो जाए फिर भी मुस्कुराइए। आपका पति चिढ़ जाएगा, भाई जोर से मत हंसना, फिर दो झापड़ लगा देगी। जीवन के विषम से विषम परिस्थितियों में, जीवन में दुख आए सुख आए, हर हाल में आप मुस्कुराना सीखिए। यही जिंदगी जीने का एक नया अंदाज, नया ढंग है। ये घिसी पिटी जो जिंदगी जी रहे हो, जिस पटरी में आपकी जिंदगी की गाड़ी बढ़ रही है, यदि सही दिशा की ओर नहीं जा रही है तो स्टीयरिंग मोड़िए, उनकी दिशा को बदलिए। ये मजबूरी, दुखी रहना मजबूरी नहीं है। प्रसन्नता आपका अधिकार है। हर आदमी के पास इतनी शक्ति और ताकत है कि अपनी जिंदगी को, अपने जीवन को अमूल चूल बदल सकता है। आप में इतनी शक्ति है, हमारी मातृशक्ति, आप लोग आगे बढ़े। यदि मेरी माताएं जग जाएं तो आज भारत विकास और उन्नति के क्रम पर आगे होगा। आप लोगों को जगना होगा। आपके होने वाली संतानों को आप अच्छा संस्कार दें। आपकी कोख से उत्पन्न होने वाले बच्चों को आप सुसंस्कारित बनाएं। यदि आप अपने बच्चों को अच्छा संस्कार देंगे तो आपके बच्चे आपके बुढ़ापे की लाठी बनकर खड़ा होगी और आपके कोख से उत्पन्न हुआ वो बच्चा ये भारत का भविष्य है। एक एक बच्चे को यदि एक एक मां अपनी जवाबदारी ले लें कि मेरे बेटों को, बेटियों को मैं अच्छा संस्कार दूंगी, देखना इस भारत देश को बदलने में चंद मिनट लगेगा। आज इस भारत की पवित्र नगरी में इस भारत की मिट्टियों पे जहां पर महापुरुषों बलिदानों ने, संतों ने, वीर शहीदों ने बलिदान दिए, आज इस भारत देश में कैसी कैसी घटनाएं घट रही है। एक भी दिन का समाचार और न्यूज़पेपर ऐसा नहीं है जहां पर बलात्कार की घटनाएं, छेड़खानी की घटनाएं नहीं घटती हो। एक दो साल की बच्ची से लेकर नब्बे साल की बूढ़िया तक सुरक्षित नहीं है। मैं आप लोगों को इस मंच के माध्यम से पूछता हूं, आखिर इस अनहोनी घटनाओं को, इस दुख भरी घटनाओं को अंजाम देने वाले कौन हैं? कोई बताएंगे? कोई शेर, भालू, कौन दे रहा है इन घटनाओं को अंजाम? हम और आप सरीखे मनुष्य ही। किसी मां के वो भी लाल हैं जो इस अनहोनी घटनाओं को अंजाम दे रहा है। मां बहनों की बलात्कार, छेड़खानी, चोरी, हिंसा, व्यभिचारों को जो अंजाम दे रहा है। किसी मां के गोद में, किसी मां की कोख में पलने वाले वो लाल है। आज ऐसे बिगड़ेल औलाद आया कहां से जो हमारी भारत की संस्कृति को, सभ्यता को तार तार करने में लगे हुए हैं। मेरी माता बहनों, आज जो गलत काम करने में लगे हुए हैं, उनके माता पिता उनको अच्छा संस्कार नहीं दिए। संस्कार के अभाव में ही आज बच्चे बिगड़ते चले जा रहे हैं। यदि एक एक मां जवाबदारी ले अपने बच्चों को सुव्यवस्थित बनाने के लिए, तो एक सुंदर निर्माण, सुंदर समाज और सुंदर राष्ट्र का निर्माण हो सकता है। आप बच्चा पैदा करें, बच्चा पैदा करने में मां अपनी सुंदरता खो देती है, अपनी चेहरे, अपने चेहरे की सुंदरता तो खोती ही है, शक्ति भी खोती है। इतनी शक्ति आप लगाते हैं, इतने दुख और कष्ट आप लोग झेलती हो। नौ माह तक मां गर्भ में रखती है, प्रसव की असह्य पीड़ा सहती है। जिन जिन भाइयों ने, हमारे इस काले बाल वाले भाइयों ने, अब के नौजवान बच्चे लोग तो किसी माँ की प्रसव पीड़ा की वेदना भी नहीं सुने, क्योंकि अब जितने बच्चे पैदा होते हैं वो हॉस्पिटल में होते हैं। और जिन जिन भाइयों ने, बहनों ने अपनी माँ की, माताओं की, बहनों की प्रसव के समय की जो असह्य पीड़ा सुने हैं, वो अपनी माँ बाप की कद्र करना जानते हैं।
आजकल तो सब आधुनिक बच्चे हैं, न माँ पीड़ा समझ पा रही है न बच्चे समझ रहे हैं। इसलिए माताओं को संवेदना नहीं है बच्चों को संस्कार देने में। अपने बच्चों को आप संस्कारित करें, आपके बच्चे कह सके गर्व से ये मेरे मम्मी है, मेरे पापा हैं। आप गर्व से कह सके ये मेरे बेटे हैं, मेरी बेटी है। आप अच्छा संस्कार दीजिए। और बच्चों के सामने कभी भी माता पिता को झगड़ना नहीं चाहिए। अब ये मत सोचना कि बच्चे नहीं हैं तो झगड़ लें, ऐसा नहीं चलेगा। एक घर था, उसके दो होनहार बच्चे थे। दोनों होनहार बच्चे आंगन में खेल रहे थे और उसकी मम्मी और पापा रूम में किन्हीं बातों को लेकर झगड़ा शुरू हुआ। अब आप लोग झगड़ा होते हैं तो कैसे होते हैं? धीरे धीरे फुसुर फुसुर बोलते हैं क्या? कोई बताएंगे? मत बताइए भाई, नहीं तो यहीं पर झगड़ा शुरू हो जाएगा। तो जब भी झगड़ा होता है तो आवाजें तेज हो जाती है, आंखें लाल हो जाती है, हाथ पैर फिर फड़फड़ाने लगते हैं। तो दो पत्नी पत्नी के बीच जब झगड़ा हुआ तो आवाज जोर जोर से होने लगी। आंगन में खेलने वाले बच्चों तक उसकी आवाज पहुंची। छोटा बच्चा देखा कि अरे लगता है हमारे मम्मी पापा लड़के बीच लड़ाई हो रही है। आंगन छोड़कर दौड़ते हुए उस रूम में आया। तो आकर जब उसका छोटा बेटा देखता है तो मम्मी और पापा में ढाई ढीसुम चल रहा है, पूरे मार धाड़ से भरपूर था। छोटा बेटा देखा और दौड़ते दौड़ते आंगन में खेल थे बड़े भैया के पास गया, बोला अरे भैया भैया सुनते हो? बड़ा भैया कहता है क्या हुआ जी? अरे मम्मी पापा खूब झगड़ रहे हैं। बड़ा भाई कहता अरे भाई साहब हमारे माता पिता हमारे मम्मी पापा लड़ेंगे झगड़ेंगे नहीं तो और क्या करेंगे जी, क्योंकि जिस दिन हमारे मम्मी पापा की शादी हुई उस दिन तो हम लोगों से पूछे ही नहीं। मा, माता पिता जब भी लड़ोगे बच्चों को आपके प्रति श्रद्धा नहीं रहेगा, अरे ये सब ऐसे अरे गरे नत्थु खैरे। तुम बच्चों के आप पूजनी बने। बच्चों को जितना आप बोल बोल कर नहीं सिखाता, ऐसा करो वैसा करो, जैसे हम लोग कह रहे हैं, तो जितना आप बोल बोल कर नहीं सिखा सकते वो आप करके सिखाइए। आपके बच्चे आज जितने बच्चे पैदा हो रहे हैं गूगल गर्ल और गूगल बॉय पैदा हो रहे हैं। जानते हो ना गूगल का काम? आज जितने बच्चे पैदा रहे हैं सुपर इंटेलिजेंट। बच्चे के दिल और दिमाग कोरे कागज की तरह होता है।
मत समझना बच्चे छोटे कुछ नहीं जानते, सब कुछ जानते हैं। आप लोग देखेंगे छोटे छोटे बच्चे को कोई गोद में लिए हैं, उधर से जब उसकी मम्मी निकलती है, आपके बच्चे आप मम्मी की खुशबू से जान जाता है। मम्मी के एक आहट ही काफी होते हैं, बच्चा रोने लगता है, वो समझ जाती है कि मेरी मम्मी जा रही है। तो उस बच्चे को नादान मत समझना, मम्मी पापा के एक एक कृत्यों को देखता है कि मेरे मम्मी, मेरे पापा, मेरे दादी, मेरे दादा, मेरे घर के लोग कैसे कर रहे हैं। बच्चा सब समझता है। और जिन जिन माता बहनों को जब पता चले कि मेरे पेट में, मेरे कोख में कोई बच्चा या बच्ची का welcome हो गया है, आपको गर्व ठहर जाए। हमारी माते बहनें उसी दिन से सावधान रहे, क्योंकि आपके कोख में, आपके पेट में वो पलने वाला बच्चा अलग से कोई सांस नहीं लेता, अलग से कोई वो दाल भात रोटी सब्जी नहीं खाता, अलग से वो नहीं सोचता, अलग से वो नहीं देखता। माँ का देखना, माँ का सोचना, माँ की जैसे भावनाएं होती है, उन बच्चों को उनका गहरा असर पड़ता है। एक चुटकुला और सुनाता हूं आप लोगों को, कैसे गर्भ में पलने वाले बच्चों को प्रभाव पड़ता है। एक अच्छे सत्संगी परिवार था, सब लोग पढ़े लिखे व्यवस्थित जीवन जीने वाले लोग थे। उनके घर में लड़का पैदा हुआ। जैसे ही लड़का तीन चार साल का हुआ, बड़ा उपद्री उपद्रव स्वभाव का, बदमाश किस्म का नटखट बच्चा, किसी को मार दे, किसी को ऊपर थूक दे, किसी के घर से कुछ चुरा लाए। उनकी गंदी आदतों से, उनकी गलत हरकतों से उसकी मां अजीज आ गई, परेशान हो गई। परेशान होकर अपने बच्चों को लेकर वो एक दिन डॉक्टर के पास गई, वो भी मनोचिकित्सा के पास। उसकी मां मनोचिकित्सा को बताती है कि डॉक्टर साहब, हमारा घर साधु संतों को मानने वाले सभी पढ़े लिखे सुपर इंटेलिजेंट लोग हैं, और यही बच्चा इतना बिगड़ेल स्वभाव का है, अभी से अनबन गाली गलौज करता है, किसी को मार देता है, कुछ करता है। डॉक्टर उस बच्चे को गौर, आप लोग किसी मनोचिकित्सा के पास कभी गए होंगे तो देखना, कोई भी पागल का जब इलाज करता है तो मनोचिकित्सा उसको गौर से देखता है, उनके चेहरे को, उनके चेहरे के। हमारे एक संत थे, ऋषि साहब नाम का अच्छा पेंटर था, ALLAHABAD में रहते थे। साल में एक दो बार उसकी तबीयत बिगड़ जाती थी, पूरा पागल हो जाता था।
एक बार हम लोग उसको लेकर गए, बड़े मुश्किल से तो लेकर गए, कहता था गाड़ी से कूद जाऊंगा, तो तीन चार लोग हम लोग जवान जवान उसको दबा के बैठे रहते थे। तो जैसे हम लोग डॉक्टर के पास ले गए, डॉक्टर उसके चेहरे को एकदम गौर से देखता था और तुरंत तुरंत ऐसे दवाई लिखता था। तो वो बहन अपनी बच्चे को ले गए थे, डॉक्टर गौर से उस बच्चों को देखा, देखने के बाद फिर डॉक्टर की नज़र घूमी उसकी मम्मी की ओर। फिर उसकी मम्मी से पूछा, बहन जी ये बताओ, जब तुम अपने इस बच्चे को गर्भ में थी, जब आप प्रेग्नेंट थी, तो क्या देखती थी, क्या सुनती थी, कैसे करती थी, सही सही बताना। तो बहन कहती थी, डॉक्टर साहब अब मैं सही सही बता रही हूँ, ध्यान से सुनिए। डॉक्टर ने कहा बताइए भाई। तो बहन कहती है, देखो मेरे पति सास की सर्विस वाले हैं, मैं सुबह उठती हूँ, झाड़ू पोछा किए, फटाफट भोजन बनाई, टिफिन भर दिए, मेरे पति देवता चले गए, बच्चे भी स्कूल चले गए। फिर मैं नहा धोकर खा पी कर मस्त सोफा सेट पर बैठकर, सामने एलसीडी लगी है, रिमोट लेती हूँ और टीवी देखती हूँ। डॉक्टर साहब ने पूछा कि टीवी में देखते क्या हो, सास बहू की धारावाहिक देखते हो कि उल्टा चश्मा देखते हैं? तो बहन कहती नहीं, मैं कोई धारावाहिक नहीं देखती, मुझे फिल्म देखने की आदत थी, मैं फिल्म बहुत देखा करती थी। डॉक्टर साहब ने पूछा कि बहन जी कौन सी फिल्म देखती थी? उस बहन ने कहा कि डॉक्टर साहब हम पुराने जमाने की हैं, शोले फिल्म देखा करती थी। जो लोग नहीं देखे होंगे यूट्यूब में सर्च कर लेना। और इस शोले फिल्म को मैं एक बार दो बार नहीं सोलह बार देखी हूं। डॉक्टर आश्चर्यचकित हो गया, कहे कि बहन जी जब आप शोले फिल्म को सोलह बार देखी हो तो तेरा बेटा गब्बर सिंह नहीं बनेगा तो क्या बनेगा? इसलिए मेरी प्यारी बहनों, गब्बर सिंह मत पैदा करो, कोई पहलवान सिंह पैदा करो, ताकि आपकी संतान भारत माता की सेवा कर सके, समाज की सेवा कर सके, एक ऊंचा आदर्श रख सके, आपके भी मस्तक गर्व से ऊंचा उठ सके। तो जिंदगी में अब तक हम लोगों ने जो घिसी पिटी जिंदगी जिए, दुनिया भर के हमारे साहब जी बता रहे थे, अखिलेश साहब, कि कैसे कैसे पाखंडों में, अंधविश्वासों में हम लोग टिके हुए हैं। इतना पचास किलो साठ किलो, अरे कम से कम किलो होंगे तीस पैंतीस के तो होंगे ही। इतना वजन, मस्त शरीर, रास्ते चल रहे, कहीं बिल्ली रास्ता काट गई, बस बंठा धार हो गया। कोई छींक मार, अरे सर्दी धरे छींक मार देने में क्या है भाई। अब खाली घड़ा देख लिए गए, और उत्तर प्रदेश में कोई तेली को देख लिए, देखो भाई तेली लोग नाराज मत होना, वो भी अशुभ समझते हैं। तो भाई कहीं आप जा रहे हो, जैसे आप कहीं काम से निकले वैसे बिल्ली भी निकलती है, उनको भी तो खाना पीना चाहिए क्या, तो वो भी निकलती है अपने खाने पीने पेट ज्वाल, पेट की ज्वाला को शांत करने के लिए, इधर से उधर चली गई। वो आप सोचते हो रास्ता काट दिया, आप भी काट देते हैं क्या उसका? हम लोगों को तो रास्ता काटते हैं, हम लोग तो मस्त हो चलते हैं भाई, आज तक फायदा ही हुआ, कभी घाटा ही नहीं हुआ। तो बिल्ली रास्ता नहीं काटेगी तो क्या केक काटेगी? नहीं। कभी भी आप मत घबराइए, निष्फिक्र होकर जीवन जिए। जिस दिन मौत आएगी, जिस जीवन में जो घटनाएं घटेगी घट कर रहेगी। बेफिक्र होकर जाको राखे साइयां मार सके न कोई, बाल न बांका कर सके जो जग बैरी हो। जीवन को मस्त होकर जिए। सबसे ज्यादा डर आदमी को मौत की है, होना भी चाहिए भाई, कौन मरना चाहेगा, कोई तैयार है? और ये विडंबना ये है कि मरने वाला को ही नहीं पता चलता कि मैं मर गया हूं, बाकी सब जानते हैं। अब मरना तो है ही, डरोगे तब मरोगे, हंसोगे तब मरोगे, रोगे तब भी मरोगे, लेकिन जब तक जिंदगी है, जिंदगी को शान से जिए, इज्जत से जीना, इज्जत से मरना। इज्जत नहीं तो क्या जीना मरना। तो जिंदगी करवट लेती है। और जीते जी मौत की आप तैयारी करें। कई लोग सोचते हो तो जीते जीते कैसे मौत की तैयारी करें। मौत को जबरन गले नहीं लगाना है। जिंदगी, जिंदगी में जीवन भी है तो मौत भी है, खुशी का भी हिस्सा है तो दुख का भी हिस्सा है। जब से जब जिंदगी शुरू होती है उसी दिनों से मौत की भी शुरुआत होती है। जैसे जैसे जिंदगी बढ़ती है मौत भी आगे बढ़ती है। देख लो यहाँ पर जितने लोग बैठे हैं, बहुत सब लोग, हम लोग बहुत मरे हुए लोग बैठे हैं। से सांस चल रही है लेकिन बहुत मरे हुए लोग बैठे हैं। कैसे? जिस दिन आप लोग अपनी माँ की गर्भ से पैदा हुए, कितने उम्र के थे? 20 साल के थे, 25 साल के, कितने थे? छोटा सा शिशु के रूप में पैदा हुए थे। कहाँ गया शिशुपन? बालपन खो गए, कौमार्य अवस्था चली गई और कितनों की जवानी खिसक गई। जितनी जिंदगी आप जीते हैं, जितनी सांसें चल रही है, उतनी ही हम मौत के करीब होते जाते हैं।
लोग जन्मदिन में बर्थडे पार्टी में कहते हैं कि मेरा बच्चा 20 साल का बड़ा हो गया। सही बात है। कैसे रत्ना बहन, 20 साल आपका घट गया, सावधान हो जाइए। दिनों दिन दिनों दिन हम लोग मौत के करीब होते जा रहे हैं। एक दिन होता है कि पूरी मौत हो जाती है, फिर अर्थी सजती है। जिंदगी में डोली हर किसी की नहीं सजती। देखिए यहां पर संत लोग बैठे हैं जिनकी कई लोगों की डोली नहीं सजी है। हमारी कितनी नौजवान बहनें बैठी अनमैरिड जिनकी नहीं सजी है। आपकी डोली सजे कोई जरूरी नहीं है, लेकिन अर्थी हर किसी की सजती है। किसी शायर ने कहा है, थी छांव बहुत अधिक, थी छांव बहुत अधिक, पर मेरी किस्मत धूप पड़ी। कल देखी थी बारात जहां पर, अर्थी उस घर आज खड़ी। हंसते हैं सितारे की गगन बदला है, चहकते हैं पंछी की चमन बदला है, लेकिन मौत की खामोशी यह कहती है, लाश वही है, सिर्फ कफन बदला है। जिंदगी को मौत का पीना है जहर, हर वक्त हर सांस पर कहर ही कहर है। चांद पर भले ही तुम बसा लो दुनिया। मैं सुना हूं कि चांद पर अब प्लाट बिकने लगा है, आप लोग चाहें तो खरीद सकते हैं, हम लोगों को भी जाने का मौका मिल जाएगा। शायर कहता है, चांद पर भले ही तुम बसा लो दुनिया, अंत में इंसान का मरघट ही शहर होगा। खामोश होगी जमी, खामोश होगा आसमां, जिस दिन बुझ जाएगी जिंदगी की समा। ऐ मुसाफिर बांध बिस्तर कमर कस तैयार हो, मौत है सिर पर खड़ी गाफिल न हो होशियार हो। बहुत कमाए हीरे और मोती, बहुत कमाए हीरे और मोती, मगर क्या करें यारों, कफन पर जेब, कफन पर जेब नहीं होती। देखिए किसी मरने वाले की कफन पर जेब। इसलिए आप सबसे मेरा रिक्वेस्ट, मेरी अपील कि आप लोग अभी से मौत की तैयारी करें। अब कैसे तैयारी करना है मैं बताऊंगा आप लोगों को। जिंदगी में मौत को देखना सीखें। जो लोग जीते जीते अपनी मौत को देखते हैं उसके जिंदगी में बहार आ जाता है। जैसे बच्चों को जब एग्जाम का समय होता है, पढ़ने वाले विद्यार्थियों का, जैसे एग्जाम का टाइम टेबल आता है, विद्यार्थी युद्ध स्तर पर पढ़ाई करने में लग जाता है। और कल पेपर हो, कल एग्जाम हो, और कोई स्टूडेंट आज दिन भर पढ़े, रात भर पढ़े, तो क्या उसका पेपर अच्छा बनेगा? क्या होगा? लिख नहीं पाएगा। और ऐसे ही विद्यार्थी फर्स्ट डिवीजन से फेल होते हैं। अब तक आप लोग फर्स्ट डिवीजन से पास होने वाले सुने होंगे। फर्स्ट डिवीजन से फेल जो होते हैं, जो सब सब्जेक्ट में फेल होते हैं, तो कितनी तैयारी करते हैं इस पढ़ाई के लिए। वैसे ही मौत जो जीवन का परम सत्य है, प्रकृति का शाश्वत नियम है, इसको आप झुठला नहीं सकते। और मौत का नियम भी कितना जबरदस्त, कितने बच्चे मां की कोख से मुर्दा पैदा होते हैं, बच्चे मरते हैं, जवान मरते हैं, बूढ़े मरते हैं। बड़ी बड़ी हवेलियों से लाश निकलती है तो झोपड़पट्टी से भी निकलती है। पढ़े लिखे लोग मरते हैं तो अंगूठा छाप भी मरते हैं, वयस्क भी मरते हैं तो नाबालिग भी मरते हैं। कहीं नाबालिग की शादी हो जाए सोलह सत्रह साल तो रिपोर्ट कर देंगे तो फिर अंदर हो जाएगा, शादी ही कैंसल। और कोई दस साल बीस बारह साल पंद्रह साल के मर गया, उससे आप नहीं कह सकते अभी तुम व्यस्त ही नहीं थे जी, कैसे मर गए। कभी कभी नौजवान लोगों की लाश को भी बूढ़े बाप को उठाना पड़ता है। वो बूढ़े बाप उस लाश की वजन से दब जाता है। घर में बूढ़े बाप नौजवान बच्चे को अर्थी देता है। ये प्रकृति का कैसा खेल निराला है। जिंदे लाश की तरह पड़े पड़े हुए बूढ़े बुजुर्ग मौत की इंतजार करते हैं कि ये मौत तू कब आएगी, मेरी इस दर्द और पीड़ा को हर लेगी। लेकिन देखते हैं खाट पर पड़ा हुआ बूढ़ा जी ही रहा है, घर के नौजवान बेटे चले जाते हैं। तो अभी से आप अपनी मौत को देखना सीखें। आइए एक कहानी और सुनाता हूं। कितने लोगों को भूख लगी होगी, हम लोगों को भी लगी है, लेकिन दिल थाम कर बैठिए, एक कहानी और सुनिए। ज्यादा देर नहीं ले जाऊंगा भाई, बस आधा घंटा बस और बोलूंगा।
तो आइए मौत की कैसे तैयारी करना है आप लोग सुन लीजिएगा। एक जगह की बात है, एक जगह नहीं, चलो यही सी जगह की बात है, दर्रा की बात है। लीला मंडली आई हुई थी और कई दिनों तक लीला चली और एक दिन दिखाना था लंका दहन का। और लंका दहन का मेन पार्टियर कौन होता है? लंका का दहन कौन करता है? है? कोई कोई बहनें राम कह रहे हैं, सुधार लो भाई, नहीं भगवान राम अयोध्या में भी वही बैठे नाराज हो जाएंगे। हनुमान जी करते हैं। तो जो लीला मंडली आई थी उसी दिन दिखाना था लंका दहन की लीला। तो जो भाई हनुमान का पार्ट लिया था उसकी तबीयत खराब हो गई। अब मैनेजर को बहुत चिंता हो गई, भाई मेरे हनुमान की तबीयत खराब हो गई, हनुमान किसको बनाया जाए? दर्रम घूमा तो दर्रम मिला ही नहीं। अब इसको छोड़कर गाड़ी उठाया और मैनेजर चला गया नवापारा। और नवापारा के नेताजी होटल को कितने लोग जानते हैं? कभी नाश्ता वास्ता किए हैं कि नहीं किए हैं? नेताजी होटल के सामने जैसे ही वो मैनेजर गया तो एक हलवाई, मस्त मोटा ताजा हलवाई जलेबी छान रहा था। देखो जलेबी के नाम सुन के मुंह पानी नहीं आना चाहिए। तो जैसे मैनेजर की नजर उस पर पड़ी, मैनेजर उसके पास गया, करे भाई साहब दिन भर में कितने कमा लेते हो जी? हलवाई ने कहा कि साहब पाँच सौ रुपया कमा लेते हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई साहब आज दिन भर काम कर लो और एक छोटा सा मेरा भी काम कर देना, मैं एक रात का एक हजार रुपया दूंगा। गरीब आदमी बेचारा हलवाई खुश हो गया। दिन भर आग पानी में रहोगे तो पाँच सौ मिलता है और एक दिन के हमारे भाई साहब एक हजार देने के तैयार है। उसने कहा ठीक है, काम क्या है साहब? तो उस मैनेजर ने, लीला मंडली के मैनेजर ने बताया कि काम इतना है कि तुमको हनुमान बनाया जाएगा, रावण के दरबार लगेगा, दरबार में रावण आपसे पूछेगा कि तुम कौन हो, बता देना मैं हनुमान हूं। क्या काम करते हो जी? दूसरा प्रश्न पूछेगा, कह देना मैं प्रभु श्री राम का काम करता हूं। हलवाई बहुत खुश हुआ, इतना ही कहना ना, हाँ हाँ। अब मैनेजर वापस दर्रा आ गया, हलवाई जलेबी भी ऐसे छान रहा है और पूछ रहा, याद कर रहा है अपना पार्ट, तुम कौन हो? तो मैं हनुमान हूं। क्या काम करते हो? प्रभु श्री राम का काम करता हूं। बस दिन भर रटा, शाम को दर्राया, मस्त लंबी पूंछ, बहुत बड़ा गदा, लाल की चड्डी मस्त पहनाया, मुकुट उकुट सजाया, मोटा ताजा आदमी बंदा निकला बाहर। और कहीं कभी जिंदगी में तो लीला नाटक स्कूल कॉलेज के एनुअल फंक्शन में भाग लिया नहीं, जो नहीं लिए हैं उसके लिए बहुत बड़ी बात। और वो बंदा कभी लिया नहीं था। जैसे बाहर निकला पर्दा के, देखा चमाचम पब्लिक जनता बैठी हुई थी, माथे पे पसीना आ गया उनका। और जैसे ही रावण का पर्दा खुला, आप लोग रावण को जानते होंगे, आपके गांव में भी कोई आंडू पांडू रेगड़ू पेगड़ू थोड़े बनाते हैं, जो थोड़ा गरज के बोले। जैसे ही पर्दा खींचा, रावण जोर से कूदा और गरजा कि तुम कौन हो। इतना सुनते ही हलवाई के तो फिर हवा उड़ गई, कहा मैं हलवाई हूं। रावण सोचा कि ये तो पूरे पागल आदमी बर। फिर दूसरा पूछता कहीं संभल जाए हलवाई, क्या काम करते हो जी? कहता है साहब मैं नेताजी होटल में जलेबी छानता हूं। तो ऐसे ही थोड़े देर का अभ्यास, देखो पहले गांव में लीला मंडली होती थी, कितने दिनों पहले पार्ट हम लोग लिए करते थे, छोटे छोटे दो दो चार चार लाइनों का चौपाई को याद रखना पड़ता था। तो कितने दिनों पहले देते थे, रिहर्सल होता था, पूरे विधिवत चलता था, तब कहीं जाकर मंच में सुंदर प्रस्तुति होती थी। तो ये हलवाई थोड़े देर अभ्यास किया, थोड़े देर के अभ्यास काम नहीं आता। इसलिए मौत आने से पहले अपने जीवन को सुरक्षित करें। ये आपका जीवन है, आपकी जिंदगी है। जो सदगुरु KABIR साहब ने कहा है, बीते ताही विसार दे आगे की सुधि ले। जो जीवन के क्षण पल घड़ी बीत गई सो बीत गई, उनको मारो गोली। एक नई जिंदगी की शुरुआत करें, एक नई ताजगी, नई ऊर्जा, नई एनर्जी के साथ आप प्रातः उठें, मायूस चेहरा लेकर न उठें, दुख भरी बातों को याद करके न उठें, अपनी सुबह सुप्रभात हंसते और मुस्कुराते हुए जिंदगी की शुरुआत करें। सोते हैं बेहोशी में मत सोइए, किसने गाली दिया, कौन से दुश्मनी है, कब क्या हुआ, कितना हानि हुई, कितना घाटा हुआ, दुनिया भर के गर्दा गुब्बार को लेकर आप सोते हो। और जिन बातों को सोचकर सोते हो, जैसे ही नींद खुलती है, आप तक नहीं सोचे, गौर फरमाना, जैसी ही नींद खुलती है, जो बातों को सोचकर सोते हो वही बातें सबसे पहली याद आती है। कोई मारधार फिल्म देखकर सोए हैं, सपने में बगल वाले को फाइटिंग मार देते हैं।
जैसे मन का चिंतन होता है, जैसे मन की भावनाएं होती है, जैसे मन की तरंग उठती है, जैसे आपके मन में विचारों के ज्वार भाटे आते हैं, वैसे ही आपका मन और आपका जीवन बनता है। इसलिए सुंदर सोच रखें, अच्छी भावनाएं रखें। प्रातः उठे तो मुस्कुराते हुए उठे, पांच मिनट बेड पर बैठे, आज की 24 घंटे को कैसे जीना है, टारगेट करें, लक्ष्य दें। बिना लक्ष्य के आप कभी भी अपने जीवन में उन्नति नहीं कर सकते। दो कदम आगे चलोगे, दो कदम पीछे चलोगे तो कहां पहुंचोगे? कोई बताएंगे? जहां के तहां खड़े रहोगे। इसीलिए आज हम जिंदगी में विकास क्यों नहीं कर पा रहे हैं? हमारे जीवन में शांति क्यों नहीं बढ़ रही है? घर और परिवार में प्यार का माहौल क्यों नहीं आ रहा है? जीना नहीं आता। भौतिक धनों से आप कितनों भी लद जाएं, घर में टाइल्स, मार्बल, ग्रेनाइट बिछाओ, ये आपके सुख और शांति के साधन नहीं है, ये सुविधाएं। जिन जिन घरों में लगा रहे, रोकना मत, लगाइए, लेकिन जीवन को सुंदर बनाइए। जिन सास बहू में न जमता हो, भाई भाई में न जमता हो, ये आज सत्संग रूपी यज्ञ है। सत्संग जीवन परिवर्तन की जगह है। यहाँ भी आकर हमारी पुरानी आदतें बने रहे, गंदी आदत बरकरार रहे, तो फिर सत्संग करने से मतलब क्या हुआ? आप भोजन क्यों करते हैं? एक एक थाली, दो दो थाली, अपने अपने खुराक अनुसार आदमी बहुत कुछ खा जाता है। ऐसा कोई आदमी वो खाता रहे खाता रहे, पेट ही ना भरे तो उसका खाना व्यर्थ है। खाते हैं पेट की जठराग्नि को, पेट की ज्वाला को शांत करने। ऐसे सत्संग में जाते हो, भजन करते हो, मस्त होकर जिए। मैं आप लोगों के लिए मंगल कामना करता हूं कि आप सब गगन मगन रहें, जीवन को प्रसन्नतापूर्वक जिए। कभी भी किसी भी परिस्थितियों में आप दुखी मत होएं, सावधानी पूर्वक जीवन जिए। जीवन के बचे हुए शेष जिंदगी को आप प्रसन्नता पूर्वक जीने का प्रयास करें, अभ्यास करें। रोज दिन प्रतिदिन सत्संग भजन करें, साधु और संतों की चरण शरण में जाएं, उनके सानिध्य में जाएं, उनकी बाह पकड़े। यही एक सहारा है। भौतिक उन्नति के साथ साथ आध्यात्मिक उन्नति भी करें। सबके साथ प्रेम का व्यवहार, ये यज्ञ है सत्संग। इस यज्ञ में आप लोग शामिल हुए हैं तो पूर्ण आहुति में स्वाहा स्वाहा करेंगे। उस पूर्ण आहुति में अपने जीवन के विकारों को, गंदी आदतों को, जिन लोगों से न जमता हो जमाइए। ये बहुत दिन की जिंदगी नहीं, चंद दिनों के मेहमान हैं। जिंदगी को मस्त होकर जिए। आप सबके लिए मंगल कामना। फिर कभी मौका मिलेगा तो इस मंच के माध्यम से हमारी और आपकी मुलाकात होगी, नहीं तो फिर ऊपर तो मिलना ही है। बोलो सदगुरुदेव की।
की जय।